अब आप आसानी से khatu shyam के भी दर्शन कर पाएंगे और उसी समय उज्जैन जाकर mahakaleshwar के दर्शन भी कर पाएंगे। और अगर हम आपको ये कहें कि ना सिर्फ आप khatu shyam mahakaleshwar के दर्शन कर पाएंगे, बल्कि उसी रास्ते से ओमकारेश्वर और नाथद्वारा भी जा सकेंगे। अब ये सब सुनकर आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये सब होगा कैसे। चलिए इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ये सब कैसे होगा। नमस्कार, मैं हूं आंचल और इस वक्त आप देख रहे हैं rajasthan tak. रविवार को राजस्थान के सी एम भजनलाल शर्मा और मध्य प्रदेश के सी एम Mohan Yadav की मुलाकात हुई। इस मुलाकात में एम पी और राजस्थान के बीच एक ऐतिहासिक एम ओ you sign हुआ। इसके तहत khatu shyam जी, नाथद्वारा, mahakaleshwar की नगरी उज्जैन और ओमकारेश्वर के बीच एक आध्यात्मिक कॉरिडोर बनाया जाएगा। दोनों प्रदेशों की पवित्र जगहों को आपस में जोड़ने के लिए वंदे भारत ट्रेन और इलेक्ट्रिक बसें भी चलाई जाएंगी। इस एम ओ यू के अंतर्गत दोनों प्रदेश मिलकर श्री कृष्ण गमन पथ भी बनाएंगे। इससे दोनों राज्यों के लोगों को देव दर्शन करना आसान होगा। साथ ही दोनों प्रदेशों के पर्यटन को भी उन्नति मिलेगी। दोनों मुख्यमंत्रियों के बीच संयुक्त वार्ता के बीच बहुउपयोगी और महत्वपूर्ण चंबल पार्वती काली सिंध परियोजना पर भी फैसला लिया गया। दोनों राज्यों के बीच परियोजना के क्रियान्वयन के लिए एम ओ यू हुआ। पानी की एक एक बूंद का राजस्थान और मध्य प्रदेश में उपयोग किया जाएगा। इसी के साथ राजस्थान एम पी की खनन नीति को अपनाकर राजस्व में वृद्धि कर सकता है। वहीं बजरी का उपयोग बंद कर स्टोन डस्ट और एम सैंड के उपयोग को भी बढ़ावा दिया जाएगा। आयुर्वेद, आयुष और पंचकर्म पर्यटन को बढ़ावा देने के संयुक्त प्रयास भी किए जाएंगे। इसके अलावा मध्य प्रदेश पर्यटन की होटल आउटसोर्सिंग पॉलिसी को राजस्थान अपना सकता है। एम पी और राजस्थान के बीच अफीम, डोडा, चूरा से जुड़े अपराधियों का डेटाबेस साझा किया जाएगा। नीलामी पॉलिसी में एकरूपता लाई जा सकती है। इसके अलावा दोनों राज्यों की सीमा पर बने मेडिकल कॉलेजों की स्थिति और दूरी का युक्तिकरण किया जा सकेगा। वहीं कूनो से लगे राजस्थान के वन क्षेत्र को मिलाकर एक संयुक्त बड़ा राष्ट्रीय पार्क बनाया जा सकता है। तो अब रविवार का दिन न केवल राजस्थान और मध्य प्रदेश के लिए खास था, बल्कि देश के लिए भी ये खास था, क्योंकि khatu shyam जी और mahakaleshwar के दर्शन के लिए देश के सभी जगह से लोग आते हैं। अब ये कैर पैच अब ये कॉरिडोर कब तक बनता है, ये देखने वाली बात होगी। आपका इसे लेकर क्या कुछ कहना है, कमेंट बॉक्स में हमें लिख करके बता सकते हैं। राजस्थान की तमाम खबरों के लिए देखते रहें rajasthan tak. फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, शुक्रिया।